आज हम आपको दुनिया की कुछ ऐसी जगाओं के बारे में बताने जा रहे हैं जो बेहत अजीब हैं और विज्ञान के पास भी जिनका कोई जवाब नहीं है ये जगा असल में प्राकर्ति का अद्बुद चमतकार है तो चलिए शुरू करते हैं नमबर एक पर है Great Standing Stone ये बड़े सफेद पत्थर जो आप अभी देख रहे हैं ये रश्या के Seven Wonder में से एक है वहाँ के लोगों का मानना है कि ये 30 करोड साल पहले पत्थर है और ये Seven Strong Man के नाम से भी जाने जाते हैं वहाँ के लोग इसको बहुत जादा मानते हैं उनका कहना है क कि ये उनके भगवान की एक निशानी है जिसे उनके भगवान ने खुद बनाया है इनकी हाइट 98 फीट से 138 फीट तक है रोकलाइमबर्स ने इसे एकस्प्लोर करने के लिए कई बार इस पे चड़ने की कोशिश की लेकिन आस तक सफल नहीं हुए हाला कि वह इससे बड़ी चोटियों और पहाडों पर कई बार जा चुके हैं नमबर दो पर है फिंगल्स केव स्कॉटलेंड के एक आइलेंड के पास इस्थित इन केव्स के बारे में शायद ही आपने सुना हो ये केव्स सो साल पुरानी है और आज ये एक बहुत ही पॉपिलर टूरिस्ट पॉर्फिक्ट डिजाइन केव्स बहुत ही जबर्दस्त कारीगरी और इंजीनेरिंग को दरसाती हैं लेकिन ये डिजाइन किसी इनसान ने नहीं बलकि प्राकरती ने खुद तयार किया है और इनका शेप वॉलकैनों के इराप्शन की वज़ा से तयार हुआ है सुनने में भले ही ये अजीब लग रहा हो लेकिन ये बिलकुल सच है इन वॉलकैनों की खास बात ये भी है कि जब इनसे हवा गुजरती है तो बहुत ही सुरीली आवाज सुनाई देती है नमबर तीन पर है अंडर वाटर वाटरफॉल वाटरफॉल देखने में बेहधी सुन्दर होते हैं जो हमेशा किसी उचे पहार से जमीन पर पानी गिरने की वज़ा से बनते हैं लेकिन हम आपको एक ऐसे वाटरफॉल के बारे में बताने जा रहे हैं जो किसी पहार से पानी गिरने से नहीं बना बलकि ये waterfall समुन्दर के अंदर बना है Moridius के island के पास समुन्दर के अंदर ये waterfall है जो भी आप देख रहे हैं एक waterfall वो भी समुन्दर के अंदर ऐसा नजारा आपने पहले कभी नहीं देखा होगा जो की देखने में बहुत ही सुन्दर और अद्बुद लगता है लेकिन असल में ये सिर्फ एक optical illusion है जिसे आप आँकों का धोका भी कह सकते हैं पानी के अंदर बहने वाले सफेद रेट की वजह से ये इतना सुन्दर और अद्बुद नजारा दिखाई देता है जो एक waterfall जैसा दिखता है नमबर चार पर है river under ocean डिपोजिन के अंदर एक नदी है जो समंदर से अलग है और अपने हिसाब से भैती है सुनने में ये अजीब और एविश्वशन हो सकता है लेकिन ये बिल्कुल सच है समंदर की तह में एक hole है जिसे बहुत कम लोग explore कर पाएं है जिसमें दूसरी तरफ गहराई में एक नदी है जो समंदर के अंदर बहती है समंदर के अंदर नदी अपने आप में ही एक अद्बुद घटना है आज भी बहुत से लोग ये मानने को तयार नहीं है कि ऐसा भी कुछ हो सकता है तो ये थी दुनिया की अजीबो गरीब जगा है आपको इन में से सबसे ज़्यादा अजीब जगा कौन सी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें जादे से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्रा